आज हम बात करेंगे डिज़ाइन ट्रिक्स के बारे में जो हम डिज़ाइनर्स यूज़ करते हैं एक छोटे रूम को बड़ा दिखाने के लिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। पहली डिज़ाइन ट्रिक है फोकल पॉइंट। फोकल पॉइंट मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारा ध्यान अपनी तरफ खींच ले। हम उस चीज़ को देखने लगते हैं और बाकी के रूम को हम अनजाने में इग्नोर कर देते हैं, इसलिए हम जज ही नहीं कर पाते कि वास्तव में रूम का साइज़ छोटा है। ये सब फोकल पॉइंट की वजह से होता है। ये फोकल पॉइंट हमारे फर्नीचर को प्लेस करने में भी हेल्प करता है और बहुत अच्छा भी दिखता है। छोटे कमरों में फोकल पॉइंट आप सीलिंग को बना सकते हैं ताकि आपकी नज़र ऊपर की तरफ जाए, ना कि आपकी रूम की विड्थ की तरफ। अच्छे अच्छे लाइट फिक्चर्स लगा सकते हैं ताकि हमारा ध्यान उनकी तरफ चला जाए और हम बाकी के रूम को भूल ही जाएं। फोटोज के कोलाज लगा सकते हैं जो सीलिंग के पास तक एंड होते हों, ताकि फिर से हमारा ध्यान विड्थ की तरफ ना जाकर दीवार की हाइट की तरफ जाए। फोकल पॉइंट के अलावा जिन चीज़ों से हमारा ध्यान ऊपर की तरफ जाता है वो है कर्टेन्स। सीलिंग से लेकर फ्लोर तक के पूरी लेंथ के कर्टेन्स छोटे कर्टेन्स से काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखते हैं और पूरे रूम को बड़ा दिखाने में भी हेल्प करते हैं। इंडोर प्लांट्स जो लंबे होते हैं या फिर सीलिंग से लटका कर रखे होते हैं, ना सिर्फ हमें बाहर का एहसास अंदर करवाते हैं बल्कि हमारी नज़र भी ऊपर की तरफ ले जाते हैं, जिसकी वजह से फिर से हम हाइट पे ध्यान देना शुरू कर देते हैं और रूम के साइज़ को भूल जाते हैं। एक और तरीका है जो हम डिज़ाइनर्स यूज़ करते हैं, वो है कलर कंसिस्टेंसी। सिंपल है, विंडोज़, डोर्स और दीवार की फिनिशिंग एक ही तरीके से करवाइए और रूम को बड़ा दिखाइए। लंबे शेल्फ जैसे बुक शेल्फ हो गए या फिर ओपन शेल्फ भी सिर्फ आपके लिए जगह नहीं बढ़ाते बल्कि आपके कमरे को भी बड़ा दिखाते हैं। इसे ज़रूर यूज़ कीजिए। मिरर्स यानी शीशे सिंपली आपके रूम को डबल कर सकते हैं। शीशों का यूज़ हम उन जगह करते हैं जहाँ लाइट बाहर से अंदर कम आती है, इसलिए ये अक्सर विंडो के सामने लगाए जाते हैं। हम पूरे बड़े साइज़ के मिरर्स एक बड़ी चेयर या सोफा के पीछे की दीवार पर लगा सकते हैं। इससे ऐसा लगता है जैसे पीछे भी एक रूम है। एंट्री में, गैलरी में बड़े साइज के फुल साइज के शीशे बहुत ही सुंदर दिखते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि शीशे में कुछ ऐसा ना दिखे जो आप नहीं दिखाना चाहते, जैसे कि बाथरूम हो गया या किचन हो गया। एक और तरीका है जिससे आप अपने छोटे रूम को बड़ा दिखा सकते हैं, वो है लाइट्स। लाइट्स को तीन से चार जगह यूज करें, ना कि रूम में एक ही जगह। इससे रूम तो बड़ा लगता ही है, साथ में सुंदर भी लगता है। और जो तरीके हैं जो डिज़ाइनर यूज़ करते हैं वो आप अपने स्पेस के हिसाब से, अपने रूम के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी सीलिंग की हाइट कम है, यानी कि नौ फीट से कम है, तो आप इन लंबी लाइंस का इस्तेमाल कर सकते हो। इनसे रूम ऊंचा लगता है। छोटे कमरों में बहुत ही स्ट्रॉन्ग कलर का यूज़ ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि इनसे आपका रूम और भी छोटा लग सकता है। सीलिंग पर या फ्लोर पर स्ट्रॉन्ग कलर आपके रूम की हाइट को छोटा दिखाता है। आपको लंबा हॉल इफेक्ट चाहिए तो आप इस टाइप की लंबी दीवारों को पेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही guys. I hope you like the video.
अगली वीडियो में मिलेंगे फिर इसके बाद। Bye bye.